एक ऐसा फेस मास्क जो आप घर पे बना करके अपने चेहरे पे दाग मुहासे हटा सकते हैं, अपने चेहरे को टाइट एंड ब्राइट एंड बना सकते हैं, अपने चेहरे से हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही आपकी स्किन ग्लास स्किन में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी विद इन अ वीक अगर इसे आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो। चलिए बात करते हैं कि इसे कैसे प्रिपेयर करना है। सो, इस Face pack को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक क्लीन बाउल लेना है और उसमें डाल देना है एक चम्मच भर करके बेसन। बेसन यहाँ पे बेस इंग्रेडिएंट है जो आपके स्किन को डे बाय डे ब्राइटन करता है, टाइटन करता है, आपकी स्किन से हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, एंटी एजिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, पोर को क्लीनिंग का काम करता है, पोर के अंदर जो भी डर्ट पॉल्यूटेंट है उसे क्लीन करता है। तो आपको एक चम्मच भर करके बेसन यानी ग्राम फ्लोर ले लेना है। ये बहुत जो कहते हैं ना बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल आपके स्किन के लिए। अगर आप इसका सिंगल इस्तेमाल भी कर रहे हैं तो आपके स्किन से बहुत सारे प्रॉब्लम ईजिली सॉल्व हो जाएंगे। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आप हमारे स्किन के लिए और वो है नीम के पाउडर। यस फ्रेंड, मैं यहाँ पे नीम के लीफ के पाउडर को इस्तेमाल कर रही हूँ जो हमारे स्किन के पे हो रहे दाग धब्बे मुहासे या फिर ईचनेस रेडनेस इन सारी चीज़ों को ठीक करता है, हमारे स्किन से टैन रिमूव करता है, हमारे स्किन पे हो रहे हैं एक्स्ट्रा को भी आपके स्किन पे बहुत ज़्यादा दा, दाने आ गए हैं, आपके चेहरा पे बहुत ज़्यादा पिंपल आ गया है, आपकी स्किन बिल्कुल जो कहते हैं ना मुरझा सी गई है, डल सी हो गई है, तो ये एंटीसेप्टिक का काम करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं जो इसे किल करते हैं। इसके बाद इसे मिक्स करने के लिए जो हम आ, मिलाने वाले हैं वो है यहाँ पे रोज़ वाटर। यहाँ पे आप दही का भी इस्तेमाल कर सकती हैं अगर आपके पास रोज़ वाटर ना हो एट ए टाइम तो। तो यहाँ पे रोज़ वाटर की हेल्प से हम इसे मिला देंगे और हमारा Face pack बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। यस फ्रेंड, इसमें कोई ताम झाम नहीं करना है, कोई भी आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट इन्वॉल्व नहीं करना है। बहुत टाइम हम ऐसा सोचते नहीं इतना दो इंग्रेडिएंट मिला के क्या हमारी स्किन पे फ़ायदा करेगा, बट सम टाइम क्या होता है ना कि आपका सिंगल इंग्रेडिएंट अगर बहुत ज़्यादा पावरफुल है ना तो आपकी स्किन पे वो काम कर जाएगा जो आपके दस इंग्रेडिएंट भी नहीं कर सकते हैं। तो बेसन मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। मैं हमेशा कहती हूँ कि बेसन का से जो कहते हैं ना, आप हमेशा अपने स्किन पे टॉपिकल एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने के लिए फेस का फेस वॉश आप भूल जाइएगा, मैं यकीन से कह रही हूँ। अगर आप रोज़ फेस पे अपने बेसन का इस्तेमाल कर रही हैं एज अ फेस वॉश। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से कर लिया है मिक्स, आप देख सकते हैं एक थिक सा पेस्ट आपको अचीव हो जाएगा। अगर आपको लगता है रोज़ वाटर कम ज़्यादा है तो उसे आप घड़ा घटा बढ़ा सकती हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मेरा पैक बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है, सारे लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगर आप 18 प्लस हैं, आपके चेहरे पे दाग मुहासे आ रहे हैं तो इसका इस्तेमाल आप बिल्कुल कर सकते हैं। अक्सर हमारे टीन एज में क्या होता है कि हमारे स्किन पे बहुत सारे पिंपल्स आ जाते हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसको कैसे आपने फेस पे लगाना है, तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्लींजिंग करूँगी, अपने फेस को क्लीन करूँगी, जो मैं पर डे चाहती हूँ कि मेरे सारे यूट्यूब फैमिली करे। अगर आप मुझे देख रहे हैं तो आप अपनी स्किन पे अगर बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं दे रही हूँ, आपको बहुत सारे काम हैं, तो आप सिंगल सिर्फ कच्चे दूध से अपने स्किन को क्लीन करें पर डे। इसे बेटर ऑफ करने के लिए मैं यहाँ पे दो चार जो कहते हैं ना रेसे डाल रही हूँ सैफरोन यानी केसर की, अगर आपके पास है तो डालिए, वरना आप सिर्फ कच्चे दूध से अपने स्किन को साफ़ कर सकती है। 10 से 15 मिनट के लिए मैं इसे दूध को बिल्कुल छोड़ दूंगी मिल्क को, ताकि ये थोड़ी देर तक तक वो जो सैफरोन है, वो केसर है ना, जो इसमें मिल जाए। इसके बाद 10 मिनट छोड़ने के बाद मैं इसे अपने स्किन को क्लीन करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मेरी स्किन की टेक्सचर आप देख रहे होंगे, मेरी स्किन जस्ट क्या मैं बोलूँ बहुत ज़्यादा डल हो चुकी थी। उस टाइम पे मैं गर्मियों की वजह से ज़्यादा मेरी स्किन पे बहुत ज़्यादा जो कहते हैं ना टैन आ चुके थे, बाहर गर्मी की छुट्टी में बाहर जाने की वजह से। तो यहाँ पे मैं इस वजह से भी इस पैक को प्रिपेयर करना चाह रही थी कि मैं अपने स्किन को थोड़ा टोन अप करूँ, अपने स्किन को थोड़ा बेटर ऑफ करूँ। तो सबसे पहले कॉटन से मैं अपने स्किन को क्लीन करने वाली हूँ। सो, सबसे पहले मैं कॉटन की हेल्प से पूरे मिल्क को अपने स्किन पे लगा लूँगी और उसके बाद 10 से 15 मिनट छोड़ दूंगी। रॉ मिल्क आपके बेस्ट क्लींजर का काम करता है, साथ ही आपके स्किन पे हो रहे बहुत सारे प्रॉब्लम को, एंटी एजिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। पिगमेंटेशन हो रखा है, चेहरा काला पड़ चुका है, टैन हो रखा है, डार्क सर्कल की समस्या है, तो आप इसे मिल्क से क्लीन कर सकती हैं। आप पर डे कच्चे दूध से अपने स्किन को साफ़ कर रही हैं ना, तो आपके चेहरे से रिलेटेड, आपकी स्किन से रिलेटेड कोई भी इशू नहीं होने वाले हैं। आप चाहें तो बॉयल मिल्क भी यूज़ कर सकती हैं, मगर एज़ कंपेयर कच्चे मिल्क का ज़्यादा जो कहते हैं ये रहता है। अगर आपके पास कच्चा मिल्क नहीं है तो आप बिल्कुल पैकेट वाला इस्तेमाल कर सकती हैं बिना बॉयल किए हुए। तो आप इस तरीके से पूरे एरिया में आप आइज़ एरिया में भी क्लीन करिएगा, क्योंकि हमारा जो मेकअप है ना कम कभी कभी ऐसा होता है ना सट जाता है, हम फेस वॉश करते हैं और भी स्क्रब करते हैं मगर वो अच्छी तरीके से नहीं निकलता है। आईब्रोज़ पे भी हम पेंसिल का इस्तेमाल करते हैं, तो आपको पूरे एरिया में इसे क्लीन करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं अपने पूरे फेस में इसे अप्लाई कर ली हूँ। अप्लाई करने के 10 मिनट के बाद मैं इसे वॉश आउट कर दूँगी या फिर कॉटन की हेल्प से इसे पोंछ के हटा दूँगी। तो यहाँ पे मैं अपने स्किन को वॉश आउट करने के बाद इस पैक को प्रिपेयर करी हूँ और इस पैक को लगाने वाली हूँ। तो आपको इस पैक को अपने हैंड की हेल्प से पूरे एरिया में आपको लगा लेना है। इसका स्मेल जस्ट वाओ था, मैं आपको क्या ही बताऊँ, मैं जब लगा रही थी ना तो मुझे बहुत फ्रेशनेस फील हो रही थी। एलोवेरा जेल और नीम का जो इम्पोर्टेंस है ना वो आप सब जानते हैं, आपकी स्किन पे हो रहे दाने, मुहासे, दाग धब्बे या फिर चेहरे पे अगर छोटे छोटे जो कहते हैं ना कि बहुत जल्दी जल्दी जो कहते हैं इरिटेशन होने लगता है, ईचिंग होने लगता है, छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, गर्मियों से घमौरियाँ हो जाती हैं, चेहरे पे भर जाती हैं, गले में भर जाती हैं, तो इसका ये बहुत सिंपल इलाज है कि आप इस पैक को लगा सकती हैं। अगर आपके बच्चे को भी है तो आप लगा सकती हैं, बट वन फाइव फिफ्टीन से एबव वालों को आप करना, आप यूज़ करना है, क्योंकि इसमें जो नीम का है तो इस वजह से हो सकता है थोड़ी आपकी स्किन को इरिटेट कर सकती है, थोड़ा जल सकता है, थोड़ा जो कहते हैं कि ईचिंग लगेगा, थोड़ा सा लहर सकता है। पर सच बताऊँ तो मुझे बिल्कुल नहीं लगा था, मगर आप ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा नीम का पाउडर पैक यूज़ कर रही हैं। तो आप ओरिजिनल ही करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप नीम के पत्तों को तोड़ करके उसे सुखा करके उसे पीस करके एक पाउडर बेस में बना करके घर पर रख लें, वो बेस्ट होता है। अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल, क्योंकि मेरे आसपास कोई भी घर में नीम नहीं था, तो मैंने इसे पाउडर बायो ऑर्गेनिक का ऑनलाइन मंगाया था एंड उसके बाद मैं अपने स्किन पे इसे अप्लाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे मेरा डन हो चुका है, मैंने पूरे एरिया में अप्लाई कर लिया है। फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स रखने के बाद मैं इसे वॉश आउट करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो मेरा पंद्रह से बीस मिनट होते ही मैंने अपने स्किन से इसे हटाया and you can see the result. मेरी स्किन से बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए हैं। मेरे स्किन जो कहते हैं ना ब्राइटन हो गई है, ग्लास स्किन जैसे चमकने लगी है। यहाँ मैंने कोई भी एक्स्ट्रा लाइट नहीं यूज़ किया है, मैंने कोई भी जो कहते हैं ना बहुत ज़्यादा हैवी लाइट नहीं यूज़ किया, नॉर्मल लाइट में आपको अपनी स्किन को दिखा रही हूँ और आपको डिफरेंस बिल्कुल दिख रहा होगा कि जब मैं आ, सब पहले जब मैं पैक लगाने से पहले मेरा स्किन का टेक्सचर और अभी का टेक्सचर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा, आप देख सकते हैं। मेरी स्किन बहुत ब्राइटन हो गई थी, मेरी स्किन पे पिंपल्स नहीं है। अगर आपके स्किन पे पिंपल्स हैं, दाने हैं, तो ये बहुत अच्छा वर्क करता है, तो इसके लिए आपको डेफिनेटली जाना चाहिए। चलिए फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye, take care.